आज सिद्धु मुसेवाला को चाहने वाले तमाम दर्शक बहुत खुश होंगे नमस्कार आप सभी का एक बर फिट से हमारी एक और नई वीडियो में स्वागत है अपने मोबाइल सक्रीन पर आप तस्वीरे देख रहे हैं और साथ ही हमने कैक्शन भी लिखा हूँ है सिद्धु मुसेवाला के गर गुंजी किलकारी सिद्धु मुसेवाला की मा ने बेटे को दिया जनम जी हाँ ये बिल्कुल सही है तस्वीरे लगातार आप देख रहे हैं और कुछ वीडियो क्लिप्स के माद्यम से आज हमें एक एहम ख़बर अपने तमाम दश्कों और साथे साथ जो भी पंजाबी सिद्धु मुसेवाला के फैंस हैं उन तक जानकारी पहुंचाने की कुशिश करेंगे मशुहूर सिद्धु मुसेवाला के फैंस के लिए एक बड़ी ख़बर है सिद्धु मुसेवाला के गर किलकारी गुंजी है बीते काफी वक्त से सोशल मीडिया पर खबर आ रही थी आप सबी ने देखा होगा लग-लग सोशल हैंडल पर चाहे ट्वीटर के बात करें, इंश्टाग्राम के बात करें हर जगा अलग-लग खबर आ रही थी कि सिद्धु मुसेवाला की मा चरन कोर फिर से मा बनने वाली है वहीं अब उनकी मा ने एक बेटे को जर्म दिया है सिद्धु मुसेवाला की मा चरन कोर इस बार फिर से एक बेटे की मा बनी है तस्वीरे आप देख सकते हैं तमाम डॉक्टर्स उनके साथ मुझूद हैं और छोटा सिद्धू मुसे वाला ही कहेंगे क्योंकि इस समय यूट्यूब इंस्टाग्राम पर यही चर्चा चल रही है कि सिद्धू मुसे वाला लोट आया है अक्सर आपने देखा होगा तमाम ज जो लिखी जाती थी जो बातें बोली गई हैं वो सब सही हुई है बगवान की कृपा से और आज उनके गर एक बार फिर से बहुत बड़ी खुशी आई है लगातार हम आपको तिस्वेरे दिखा रहे हैं और जो जानकारी हमारे पास है हम आप तक सांजा भी कर रहे हैं लेक भी हैً इस ख़बर के सांवने आते ही सिदम् मुसेवाला के फैंस की ठीकाना नहीं है चरन्कोर के मां बढने की ख़बर खुद सिदम् वो सिदुमुसेवाला के पिता बलकूर ने ही शेयर की थी और उन्होंने अपने सोशल अकाउंट्स पर ये पिक्चर शेयर की थी और इस पिक्चर के शेयर कते ही सिदुमुसेवाला के जितने भी तमाम फैंट्स हैं उनकी खुशी का ठीकान नहीं रहा बलकोर ने अपने बच्चे की पहली जलक भी सोचल मीडिया पर फैंट्स के साथ शेर की है आई आप खबर पर आते हैं पीता ने दिखाई पहली बेटे की पहली जलक बलकोर उन्होंने ही पहली तस्वीर जो है वो सोचल मीडिया पर दिखाई सिद्दुम मुसेवाला के पिता ने इंस्टाग्राम अकाउंट पर अपने नन्ने बेटी की तस्वीर शेर की है इस तस्वीर में बलकोर बेटे को गोद में लिए नजर आ रहे हैं वही उनके पिछे सिद्दुम मुसेवाला की एक तस्वीर रखी नजर आ रही है आपने इन तस्वीरों में भी देखा होगा हमने वो तस्वीरें भी चलाई है कि वो अपने बेटे को लेकर बैठे हुए है और साथ ही पीछे एक तस्वीर भी पड़ी हुई है सिद्दुम मुसेवाला की आप देख सकते हैं यह तस्वीर उनने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर शेर की है इस तस्वीर में बलकूर अपने बेटे को गोद में लिए दिख रहे हैं तस्वीर को शेर करते हुए उनने कैप्शन में लिखा शुब दीब को चाहने वाली लाखो करोडो आत्माओं के आशिवा से बगवान ने शुब के छोटे बाई को हमारी गोद में डाल दिया है बगवान के आशिवा से परिवार सवस्थ है और मैं सभी शुब चिंदकों के अपार प्यार के लिए अबारी हूँ यह पिक्चर उन्होंने सोचल मीडिया पर शेयर करते हुए कैप्शन लिखी है जो हम आपसे कह रहे हैं एक बार फिर हम बता देते हैं कि उन्होंने कैप्शन में क्या लिखा है तस्वीर को शेर करते हुए उन्होंने कैप्शन में लिखा शुबदीब को चाहने वाली लाखो करोडो आत्माओं के आशिवात से बगवान ने शुब के छोटे भाई को हमारी गोद में डाल दिया है बगवान के आशिवात से परिवार सवस्त है और मैं सभी शुबचिंदकों के प्यार अभार प्यार के लिए अभारी हूँ यह कैप्शन जो हम आपको बता रहे हैं यह उन्होंने अपने इंस्टाग्राम पर पिक्चर के साथ शेर करते हुए यह कैप्शन लिखा है आप सबी ने तमाम वीडियोस तमाम पिक्चर इस समय सोचल अकाउंट पर देख लिए होंगे लेकिन हमने जब यह पिक्चर देखी तो हमें भी काफी खुशी हुई तो हमने सोचा कि क्यों ना कुछ पिक्चर कलेक्ट करके और कुछ वीडियोस कलेक्ट करके तमाम दशकों तक खास करके जो भी सिद्व मुसेवाला के फैंस हैं हाला कि पूरे बारत में सिद्व मुसेवाला के फैंस हैं क्योंकि अभी भी उनके गाने अगर आप कहीं जिम में चले जाएंगे वरक आउट करने के लिए तो जुरूर आपको उनके गाने सुनने को मिलेंगे चाहे आप कहीं गाड़ी में बैठे हैं या फिर शादी समहरों में जा रहे हैं या फिर कहीं बड़बडे फंक्शन्स पार्टीस में जा रहे हैं तो जुरूर वहाँ पर आज भी सिद्व वाला के जो गाने हैं वो बजाय जाते हैं उन्हें पसंद किया जाता है और तमाम जो भी फैंस उनके हैं आप देखेंगे लोगों की गाड़ियों में अभी तक भी उनके फोटोस पिछे लगे हुए हैं और कहीं न कहीं उस पर लिखा होता है लेजेंड्स नेवर डाई तो भी बड़ बड़े इवेंट होते हैं तो जुरूर लोग जो उनके फैंस होते हैं वो काफी शोर मचाते हैं कि सिद्व मुसेवाला तो इसका एक है कि जो सही बंदा इस धर्ती पर रहता है अगर वो चला भी जाता है पीछे से लोग फिर भी उसकी कहीं न कहीं अच्छी बा जा सकता है कि अब वो लोट आए हैं तो हम यही कहेंगे कि जिस तरह से उनके गाने आज भी जिम्स में सुने जाते हैं या फिर गाडियों में सुने जाते हैं बड़ बड़ी पार्टिस में सुने जाते हैं तो उसका एक ही पॉइंट निकल कर सामने आता है कि अच्छे इंस यहां फिर कोई गलतीस वीडियो में हुई है तो हम शमा चाहते हैं आपको कोई भी जानकारी अगर इस कबर से जुड़ी आप जानते हैं तो जुरूर आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं फिलाल तस्वेरे आप देख रहे हैं बहुत ही प्यारी तस्वेरे हैं इस वीडिय के साथ आप हमें दे इजाज़त आप सबी अपना ध्यान रखे नमस्कार जैहिंद